Hello everyone, welcome back to my channel house life. तो आज हम सबका फेवरेट पिज़्ज़ा बनाएँगे और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना पिज़्ज़ा किस किस का फेवरेट है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और मुझे बताना आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। तो हम यहाँ एक बजटफुल सा पिज़्ज़ा बनाएँगे। इस पिज़्ज़ा में मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ें यूज़ नहीं की है, ऐसी चीज़ें यूज़ की है जो घर पे इजीली अवेलेबल होती है, जैसे अनियन। अनियन को हम ऐसे पीसेस में कट कर लेंगे और इनके बल्ब्स निकाल लेंगे। यहाँ पे हम कैप्सिकम को भी कट कर लेंगे, हम इसके बीज निकाल देंगे और साइड्स के कॉर्नर्स भी हटा देंगे ताकि हम जो कैप्सिकम कट करें वो इक्वल पीसेस में कट करें, जिससे हमारा पिज़्ज़ा देखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। ध्यान रखिएगा जो भी आप वेजीज कट कर रहे हैं उनको इक्वल पीसेस में कट करें। यहाँ पे आप बेल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने इस टमाटर के बीज हटाकर टमाटर को इक्वल पीसेस में कट कर लिया। यहाँ पे ऐसे ही मैं पनीर को भी इक्वल पीसेस में कट कर लूँगी। आप चाहें तो पिज़्ज़ा में olives, baby corn, bell pepper, mushroom, बहुत सारी चीज़ें आप उसमें ऐड ऑन कर सकते हैं और जो भी चीज़ आपको पसंद नहीं है आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पनीर का टेस्ट बढ़ाने के लिए उसमें थोड़ा सा मैंने chaat masala, chilli flakes, oregano, pizza pasta sauce और मियोनीज़ ऐड की है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पिज़्ज़ा के ऊपर जो टॉपिंग्स हमें लगानी थी वो सब चीज़ें हमने रेडी कर ली है, बस इसे असेंबल करना बाकी है। तो यहाँ पे पिज़्ज़ा बनाने के लिए pizza base, cheese, pizza pasta sauce, veggies में onion, capsicum, tomato, corn and paneer. तो सबसे पहले हम पिज़्ज़ा बेस पे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस को स्प्रेड करेंगे। फिर हम इसके बाद इस पे चीज़ अच्छे से स्प्रेड करेंगे। अगर आप लोगों को चीज़ी पिज़्ज़ा पसंद है तो चीज़ में कंजूसी मत करिएगा, चीज़ को अच्छे से डालना। यहाँ मैं जो चीज़ यूज़ कर रही हूँ वो डाइस चीज़ है, आप चाहें तो चीज़ स्लाइसेस भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम अपनी वेजीज़ की टॉपिंग कर लेंगे, अनियन, कैप्सिकम, कॉर्न। फिर इसके बाद हम हमारा जो मैरिनेट करके पनीर रखा था हम उस पनीर की टॉपिंग भी साथ में कर देंगे और उसके बाद अच्छे से फिर से चीज़ इस पर स्प्रेड करेंगे, जिससे हमारा पिज़्ज़ा बहुत ही चीज़ी बनेगा। हम यहाँ थोड़ा मिक्स्ड हर्ब भी स्प्रिंकल कर देंगे। इसके बाद हमारा पिज़्ज़ा तैयार है बेक करने के लिए। यह पिज़्ज़ा मैं ओटीजी में बनाऊंगी। 180 डिग्री पे मैंने इसका टेम्परेचर सेट कर दिया है और हम इसे सात से आठ मिनट तक बेक करेंगे और हम बीच में चेक कर लेंगे हमारा पिज़्ज़ा बेक हुआ या नहीं।
और ये लीजिए हमारा पिज़्ज़ा बनकर तैयार है। अब हम इसे कट कर लेंगे। देखने में लग रहा है ना टेम्पटिंग। मैं इसे चार पीसेस में कट कर लूँगी पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से। और देखना इसका चीज़ पुल देखो, वाओ। तो आप भी बना सकते हैं डोमिनोज़ जैसा पिज़्ज़ा घर पर ही। और मैं मोस्टली पिज़्ज़ा या जो भी कुछ स्पेशल होता है वो संडे को बनाती हूँ, ताकि हम साथ में बैठ के इंजॉय कर सकें हमारे गरम गरम स्नैक्स। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताना आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video and subscribe for more. Bye bye.